तो unity of command, unity of direction अभी खत्म कर लिया, टेलर के प्रिंसिपल्स पढ़ लिए, फेयोल के प्रिंसिपल्स थोड़े से रह गए हैं, उनके बारे में आज हम बात करने आए हैं। मैं आपका मेंटर, आपका educator, welcome to LearnKaro class 9 to 12। यार हम ट्राई करें जितने भी वीडियोस बन सके ना आप सबके लिए, आप सबके प्री बोर्ड्स और बोर्ड्स के लिए सारी यूट्यूब पे डालकर आपकी हेल्प हो सके। और यार जिन्होंने एप्लीकेशन डाउनलोड करी है उनको तो नोट्स भी मिल गए हैं। यार मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स जितने भी हैं ना हमारे सिलेबस में, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस के हों, बिजनेस स्टडीज के हो, इकोनॉमिक्स के हो, अकाउंटेंसी के हो, सारे के सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। बहुत ही अच्छे नोट्स बनाए हुए हैं आप सबके बेनिफिट के लिए, ताकि एग्जाम से पहले हम फ्रेंड को फोन ना कर रहे हो कि हाँ सर नोट्स कहाँ हैं यार, नोट्स दिलवाओ मेरे को, नोट्स चाहिए। सारे के सारे नोट्स अवेलेबल हैं और आप एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हो। अब हमने ये खत्म कर लिया, फेयोल के तीन प्रिंसिपल्स खत्म करेंगे, उसके बाद हमारा क्या रह जाएगा, टेलर और हेनरी फेयोल के बीच में जो डिफरेंस है, जो उनके आइडियोलॉजीज में, जो उनके प्रिंसिपल मैनेजमेंट और हेनरी फेयोल के दिए हुए मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स में जितना भी डिफरेंस है वो खत्म करेंगे, क्योंकि वो भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सब सही है ना? वैसे बोर्ड्स वगैरह सही जा रहे हैं ना, मतलब तैयारी अच्छी हो रही है ना, अच्छी होनी चाहिए। चलिए, Remuneration of Employees. यार ये हम बहुत कंफ्यूज होते हैं, ये क्या वर्ड है, remuneration. Remuneration, remuneration it means salaries या वेजेस या इंसेंटिव जो मिलता है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने गया तो मुझे कुछ इंसेंटिव मिलेगा यार, और यहां तक कि इंसेंटिव बताऊं नॉर्मली क्या होता है, मनी होता है। तो हम Remuneration को क्या बोलते हैं, सैलरीज हमें मिलेंगी और वेजेस हमें मिलेंगे या कुछ भी मिलेगा इन टर्म्स ऑफ मनी हमें मिलेगा। इनफैक्ट अभी मैं आजकल कुछ पढ़ रहा था तो उसमें लिख रखा था, एक बहुत ही बढ़िया मैनेजमेंट का प्रोफेसर था, वो बोल रहा था कि money is the best motivator, कि अगर आपको किसी से आउटपुट ज्यादा दिलवाना है या प्रोडक्शन इंक्रीज करवानी है, उसको पैसे ज्यादा दो, ज्यादा आउटपुट निकलेगी, ज्यादा प्रोडक्शन होगा, ज्यादा एफिशिएंसी निकलेगी, हमारा वेस्टेज, हमारा कॉस्ट कम होगा, रिड्यूस होगा। तो यार उसी के बारे में है point, money is the best motivator. आइए पढ़ते हैं क्या बोलता है। The overall pay and compensation should be fair to both employees and the organization. हाँ, फेयर होना चाहिए, सिर्फ Employees के पर्सपेक्टिव से ही नहीं, ऑर्गेनाइजेशन के भी पर्सपेक्टिव से फेयर होना चाहिए जितना भी हम पे दे रहे हैं Employees को। देखो यार, जो हमारे Employees हैं इन सबको पैसा चाहिए। देखो अब ये पैसा, अब ये पैसा, ओ हो हो, वाह मजा आ गया जी, मजा। तो इनको पैसा चाहिए। देखो यार, जब भी आप ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे ना, you want more money. Obviously हमारा ह्यूमन नेचर ही ऐसा है कि हमें ज्यादा पैसे दो, हम ज्यादा अच्छा काम करेंगे। तो Employees को हमेशा तुम जितनी सैलरी रख लो, you want, तुम्हें रियलाइज हो रहा होगा कि तुम्हें यार हमेशा ज्यादा पैसा ही चाहिए। और ऑर्गेनाइजेशन वहां पे क्या बोलती है, वो बोलती है यार कि हमें कॉस्ट कटिंग करनी है, हमें Employees को इतना पैसा नहीं देना, हमें उनको पैसा देना है, but that money should be fair. दोनों के पर्सपेक्टिव से फेयर होना चाहिए, राइट। तो आगे क्या बोल रहा है, at the same time it should be within the paying capacity of the company. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
Employees तो बोल रहे हैं बहुत ज्यादा पैसे दो, कंपनी कह रही है कट करो। तो ये जो बॉस है ना, हमारे बॉस, जो कंपनी के बॉस हैं, वो बहुत ही सोच समझ के स्ट्रैटेजिकली किसी एम्प्लॉय को रिटेन करके या हायर करके या उसकी कॉम्पिटेंसी, कॉम्पिटेंसी मतलब कैपेबिलिटी कि यार ये इतने लायक है भी या नहीं है। फॉर एग्जांपल मेरा एक स्टार्टअप है, मिस्टर बनी, इन, इनका एक स्टार्टअप है, तो उन्होंने कहा कि ठीक है यार मेरा एक बजट है, जब भी मैं हायरिंग करता हूँ, हायरिंग मतलब जब भी मैं अपने अंडर Employees रखता हूँ ना, मेरा एक बजट है। ये नहीं कि फॉर एग्जांपल मैंने सोच रखा है maximum salary I can give to an employee in an organization is let's say ten thousand. अब ये नहीं कि मैंने कोई एम्प्लॉय रख लिया उसकी सैलरी मैंने दे दी fifty thousand, fifty thousand per month मैं दे ही नहीं सकता, मेरे बजट के बाहर हो गया है। तो मुझे ध्यान रखना है that it must be within the paying capacity of the company. जो कंपनी ने बजट बनाया है Employees को कैश देने का, पेमेंट देने का, Remuneration देने का, वो उसी के अंडर रहे। टेन थाउजेंड से कम जरूर दे सकता हूं, टेन थाउजेंड से बियॉन्ड नहीं दे सकता। तो ये स्ट्रैटेजिकली देखना पड़ता है कि हमें किस इंसान को कितनी पे मिलनी चाहिए, उसका हिसाब यहां पे चल रहा है, राइट। लास्ट पॉइंट कहता है hence remuneration should be just and equitable. Just मतलब टू द पॉइंट, बिल्कुल फेयर, बिल्कुल जायज। जस्ट मतलब जायज, टू द पॉइंट होना चाहिए, बिल्कुल अप्रोप्रिएट Remuneration हमें मिलनी चाहिए। और इक्विटेबल हमारा क्या कह रहा है यहाँ पे कि यार ऐसा ना हो कि मैं किसी पोस्ट पे हूं, for example I am the CFO of the company, CFO stands for chief finance officer, right. अब ऐसा ना हो मेरी कोई कलीग है, शी इज अ फीमेल, वो भी सीएफओ के पोस्ट पे है, बट उसको मेरे से ज्यादा सैलरी मिल रही है। अरे ये इक्विटेबल थोड़ा ना हुआ, ये तो अनफेयर हो गया कि मेरे को तुम सैलरी दे रहे हो फिफ्टी थाउजेंड, जो मेरी कलीग है, जो मेरी ही पोस्ट पे है, मेरी ही पोजीशन पे है, मेरे लेवल की पोजीशन पे है, उसको तुम देना चाह रहे हो सिक्सटी थाउजेंड। तो फिफ्टी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड ये गैप हो गया ना, डिफरेंस हो गया ना, that is non equitable. Remuneration of employees बोलता है, हेनरी साहब कह रहे हैं कि यार इक्विटेबल होनी चाहिए, कोई बंदा सेम पोस्ट पे तो उसकी सैलरी भी सेम होनी चाहिए, ये बात हो रही है, राइट। परफेक्ट, पढ़ लिया हमने ये। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट हमारा बोल रहा है Scalar Chain, मोस्ट इंपॉर्टेंट। लिख के आओगे तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा टीचर पे और आपको समझ आएगा कि ठीक है यार, हमें खुद एक ऑर्गेनाइजेशन में आगे देखने को ऐसा मिलने वाला है। थ्योरी छोड़ो, सुनो ये क्या कह रहा है। लेट्स से ए एक बहुत बड़ी कंपनी है। अभी हमने पिछले वीडियो में होंडा का एग्जांपल पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि होंडा ना बाइक्स भी प्रोड्यूस करती है और कार्स भी प्रोड्यूस करती है। परफेक्ट। तो जो बाइक का विंग होगा या बाइक का डिवीजन होगा, उसकी लाइन ऑफ अथॉरिटी, मतलब उसका बॉस कोई और है, उसकी लाइन ऑफ अथॉरिटी अलग होगी। तो लेट्स अज्यूम ये एक लाइन ऑफ अथॉरिटी है, ये है बाइक डिवीजन की, राइट। एक ये लाइन ऑफ अथॉरिटी है। लाइन ऑफ अथॉरिटी का मतलब ये होता है कि ओ पी का बॉस है, एन ओ का बॉस है, मतलब एन को अथॉरिटी है ओ और पी की। एन बोल सकता है ओ और पी को कि यार तुम ये काम करो, एन डायरेक्ट कर सकता है। एन के पास अथॉरिटी है अपने जूनियर्स से, अपने Employees से काम कराने की। वैसे ही एल किसको बोल सकता है? एम एन ओ पी, ये चारों को बोल सकता है काम करने के लिए। एल के पास अथॉरिटी है इन चारों को, जितने भी लाइन में हैं उनको अथॉरिटी से बोलने की कि आप मेरा काम करके दो, मेरे को ऑर्डर्स मिले हैं ऊपर से, आप मेरा काम करो, मेरे पास अथॉरिटी है आप चारों को काम देने की। लाइन ऑफ अथॉरिटी समझ आ गया। ये बाइक डिवीजन है, ये कार डिवीजन है, बिल्कुल समझ आ गया। हमने ये समझ लिया लाइन ऑफ अथॉरिटी एक बड़ी कंपनी में अलग-अलग है। अब देखो बहुत सॉलिड पॉइंट है, बट यार जरूरी नहीं है कि अगर ये बाइक, ये डिवीजन वन है, अगर ये बाइक डिवीजन है और ये कार डिवीजन है, तो जरूरी नहीं है कि ई को ओ से काम हो पड़ सकता है। ई को अगर ओ से बात करनी है, ऐसा नहीं है कि लाइन ऑफ अथॉरिटी अलग होगी तो ई कभी ओ से बात करेगा ही नहीं। ऐसा हो सकता है ई को कुछ ओ से काम हो, कोई स्पेयर पार्ट बाइक में भी यूज हो रहा हो, कार में भी यूज हो रहा हो, और आपस में वो लिंक करके कॉन्टैक्ट करके एक दूसरे से पार्ट मंगवा रहे हो। ऐसी फिजिबिलिटी है ना, कम्युनिकेशन की बात चल रही है यहाँ पे कि बात हो रही है या नहीं हो रही। तो एक फॉर्मल सेटिंग में, एक ऑफिशियल सेटिंग में क्या बोला जा रहा है, Scalar Chain क्या बोलती है, अगर ई को ओ से बात करनी है तो सीधा डायरेक्ट मत करेगा, डायरेक्ट नहीं कर सकता ये बात। वो बात करेगा पहले डी से, फिर डी सी से, फिर सी बी से, फिर बी ए से, फिर A L to M to N to O. ये बोलता है Scalar Chain. बहुत ही आसानी से हमने समझ लिया Scalar Chain क्या बोलता है कि अगर ई को ओ से बात करनी है तो उसको एक चेन फॉलो करनी पड़ेगी। वो चेन कौन सी है? पहले वो डी को कॉन्टैक्ट करेगा, फिर वो सी को, फिर बी, फिर ए, ऐसे चलते चलते ओ तक इंफॉर्मेशन पहुंचेगी। बट सच्ची बताओ, कसम खा के सुनाओ कि ये रियलिटी पॉसिबल है? रियलिटी में ये पॉसिबिलिटी है ही नहीं। पूछो कैसे? यार ये जो सीईओ है, ये तो सीईओ है ना, सीईओ के पास इतना टाइम है ही नहीं यार कि वो हर किसी बंदे की इंफॉर्मेशन सुने या इंफॉर्मेशन देखे और कहे कि ठीक है यार मैंने अप्रूव कर दी, अब आप मेरे, अब आप मेरे लोअर लेवल Employees को बता सकते हो। ये CEO is not bothered for that, the head of the company is not bothered. अगर यार ई को ओ से कुछ पार्ट मंगवाना है तो इतना ऊपर जाने की जरूरत ही क्या है, वो डायरेक्टली बनवा सकता है ना। तो यही बोल रखा है कि ये बहुत बिजी आदमी है, इसके जो ऊपर बंदे हैं ना, ये जितने Employees हैं मैनेजर लेवल पे हैं, ये बहुत बिजी बंदे हैं। वो शॉप फ्लोर लेवल की बंदों की बात नहीं सुनेंगे कि यार तुम्हें कम्युनिकेट करना है तो कर लो सीधा। Scalar Chain बोलता है हमें ऐसे जाना चाहिए, बट Scalar Chain एक और बात बोलता है, अगर इमरजेंसी हो, ऐसा भी तो हो सकता है ना यार मेरे को बहुत इमरजेंसी है, मैं वो लाइन ऑफ अथॉरिटी फॉलो कर ही नहीं पा रहा, वो वे से जा ही नहीं पा रहा, मैं ये वाला वे फॉलो कर ही नहीं पा रहा, तो बोलता है हाँ देयर इज अ रिजॉर्ट। क्या रिजॉर्ट है कि सिचुएशन में जहां पे इमरजेंसी हो, इमरजेंसी लिखो यहां पे वर्ड, ई ओ को कांटेक्ट कर सकता है और इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? Gangplank. Gangplank, G A N G P L A N K, gangplank. Perfect. हमने सारा का सारा पढ़ लिया है, अब थोड़ा सा सुन लो क्या बोल रहा है ये। An organization consist of superiors and subordinates. अभी बात करी, बी सी का सुपीरियर है, सी डी का सुपीरियर है, डी किसका सबॉर्डिनेट है? सी और बी का। ई किसका सबॉर्डिनेट है? डी, सी और बी का। Perfect. The formal lines of authority, बात करी ना, bike division, car division, from highest to lowest, highest to lowest are known as scalar chain. हमने जो लाइन ऑफ अथॉरिटी बनाई वो Scalar Chain कहलाती है। According to Fayol, organization should have a chain of authority and communication that runs from top to bottom and should be followed by managers and subordinate. जो हमने बिल्कुल चेन की बात करें ना, ये बोल रहे हैं मैनेजर्स भी वही फॉलो करेंगे और सबॉर्डिनेट्स भी वही फॉलो करेंगे। अगर बी को Scalar Chain के अकॉर्डिंग, अगर बी को एल से बात करनी है तो वो डायरेक्टली नहीं करेगा, वो पहले ए के पास जाएगा, फिर ए उसकी बात कम्युनिकेट करेगा एल को। तो मैनेजर्स भी फॉलो कर रहे हैं और सबॉर्डिनेट्स भी फॉलो कर रहे हैं। परफेक्ट, आगे बात समझ। When for the sake of convenience and urgency, बात करें ना, इमरजेंसी है, अर्जेंसी है, जल्दी जल्दी इंफॉर्मेशन पहुंचानी है यार, जल्दी जल्दी मटेरियल लेके आना है ताकि हमारी कॉस्ट ना इंक्रीज हो, इतना टाइम हम वेस्ट करें ही क्यों। तो उस केस में for the sake of convenience and urgency this path can be, ये वाला पूरा जो पाथ है इसे हम कट कर देंगे, शॉर्टकट यूज करेंगे और उस शॉर्टकट को कहेंगे gangplank. Gangplank, ये जो E to O direct communication जा रहा है इसको हम बोलेंगे gangplank. Perfect, I hope अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ये बहुत कंफ्यूजन रहती है, आज हमें अच्छे से क्लियर हो गया है। लास्ट पॉइंट हमारा आता है Centralisation and Decentralisation. बहुत ईजी है। पहली बात तो ये तो समझ आ रहा है ना हमें कि decentralization is the opposite of centralization. हाँ, Centralisation मतलब हर चीज सेंटर में है, एक सिंगल अथॉरिटी है, डिक्टेटरशिप है। आओ पढ़ते हैं क्या बोल रहा है। The concentration of decision making authority, underline करो इसको। ये सारी एनसीईआरटी लैंग्वेज है, ये सारा हम एनसीईआरटी लैंग्वेज से ही पढ़ रहे हैं। एंड आई रिकमेंड यू, जब भी आप बिजनेस स्टडीज पढ़ो, क्वेश्चन पेपर पास्ट ईयर जरूर पढ़ो, बट सारी थरो रीडिंग होनी चाहिए एनसीईआरटी की। ये जितनी भी वीडियोस हैं ये आपको क्रक्स में एक्सप्लेन कर रही हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या समझना है, और फिर आपकी एक रीडिंग एनसीईआरटी 100 आउट ऑफ 100 आपको लेके आएगी यार। आप इसके बाद एक रीडिंग जरूर मारना एनसीईआरटी की, 100 आउट ऑफ 100 गारंटीड है, मैं बोल रहा हूं आपको, राइट। डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी क्या बोल रहा है? Concentration of decision making authority, इसको Centralisation, कि एक ही बंदा डिसीजन ले रहा है, ठीक है।
वो बंदा कौन है? वो है बॉस। ये भाई साहब कह रहे हैं काम पे लग जाओ, क्या कर रहे हो यहाँ पे, गप्पे क्यों मार रहे हो? सेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी है। डिसीजन मेकिंग क्या कौन कर रहा है? एक सिंगल बंदा कर रहा है, वो बॉस कर रहा है या उसके मैक्सिमम दो मैनेजर्स कर रहे हैं। बट डिसेंट्रलाइजेशन ये नहीं बोल रहा। डिसेंट्रलाइजेशन क्या बोल रहा है? Where the decision making authority, it's यहां पे है decision making authority, where decision making authority is dispersed among more than one person is known as decentralization. यार जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती रहेगी ना, उतने जितने भी हमारे बॉसेज हैं, जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, वो सारे अलग-अलग काम करते रहेंगे। अलग-अलग काम मतलब उनका काम है फंडिंग अरेंज करना, या नए Employees कौन से होने चाहिए, या नया प्रोडक्ट कौन सा लॉन्च होना चाहिए, या फीडबैक सिस्टम में कोई लैग तो नहीं है। उनका काम ये बन जाता है। फिर जितने भी लोअर लेवल के या उनसे नीचे लेवल के जितने भी हम कहें डिसीजंस लेने पड़ते हैं या कुछ थॉट प्रोसेसेस अप्लाई करने पड़ते हैं, उनको कौन लेता है? मैनेजर्स लेते हैं। आप समझ रहे हो? In general, large organizations have more decentralization than the small organizations. अभी बात करें ना, अपनी दुकान ले लो यार, अगर आपके पापा की दुकान है या कहीं भी दुकान पे चले जाओ तो वहां पे किसकी चलती है? या तो वहां पे बॉस बैठे होंगे जिनको हम लाला बोलते हैं, लाला जी क्या हाल है, या तो लाला जी की चलेगी या उनके बेटे की चलेगी। बट जैसे ही हम कंपनी में एंटर करते हैं ना यार, वो जो लाला जी होते हैं, वो जो बॉस होते हैं, वो जो ओनर होते हैं ना कंपनी के, वो ऑफिस में बैठते हैं और वो हर किसी से बात नहीं करते। करते भी हैं तो इस पर्पस से बात नहीं करते कि हाँ हमें डिसीजन सारे लेने हैं, नहीं, वो अपने मैनेजर्स को कहते हैं कि ठीक है, आप जो भी डिसीजन लेंगे वो सर आंखों पर है, we trust you, we consider you as subject matter experts, आप जो भी डिसीजन लेंगे अच्छा लेंगे, हम आपको अथॉरिटी देते हैं कि आप डिसीजन ले सकते हैं। उसको हम क्या बोलेंगे? डिसेंट्रलाइजेशन। जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन उतनी ज्यादा डिसेंट्रलाइजेशन, जितनी छोटी ऑर्गेनाइजेशन स्मॉल लेवल पे उतनी कम डिसेंट्रलाइजेशन, उसमें जितनी भी डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है वो सारी सेंट्रलाइज्ड है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको फ्यूचर में भी देखने को मिलेगा प्रैक्टिकल लैंग्वेज में भी, राइट? परफेक्ट हो गया। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इसकी जरूर हमने समझी है, देख लिया है। हमारा एक क्वेश्चन रह गया, बताऊं कौन सा रह गया? देखो, difference between Henri Fayol principle and F W Taylor के प्रिंसिपल के बीच में ये जो डिफरेंस है ये हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। I hope you liked it. ये जरूर करना, ये डिफरेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं दिया हुआ, बट आई गारंटी यू ये करके जाओगे। सिर्फ सेवन टू एट पॉइंट्स हैं, सिक्स टू एट पॉइंट्स बोल सकते हो या सेवन टू एट पॉइंट्स हैं सिर्फ इसके। इन डिफरेंसेस को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। हैव अ ग्रेट वन। अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना यार, और याद रखना तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है। Target 100 out of 100। Have a great one. Bye bye.